मध्य प्रदेश के पितंपूर सागोर के नजदिक आटो टेस्टिंग ट्रेक के पास बन रहे स्मार्ट इंदस्ट्रियल पार्क के लिए नय बने फोर्वेल मार्ग पर रहिवार को दोपहर लगबग सवा दो बजे एक इंडिका कार संबे से टकरा कर सडक पर पल्टी खा गई परिनाव स्वरुप कार सवार एक 18 साल के युवक हर्ष पिता नारान रगुवन्शी निवासी सागोर की सिर में गंभीर चोट लगने से घटना इस्तल पर ही मोथ हो गई जबकि अंकीत पिता कमल रगुवन्शी शुभं पिता संतोष रगुवन्शी और हर्ष पिता महेश रगुवन्शी तीनों की उम्र लगभग 18 से 20 वर्ष के बीच बताई गई हैं जिने घायल अवस्था में उपचार हेतू नीजी अस्पताल भेजा गया है सागोर धाने के प्रेम मालविय पुलिस अधिकारी के के चोहान ने बताया कि घटना की सुषना पर ततकाल मोके पर पहुँच कर घायलों को उपचार हेतू अस्पताल पहुचाया गया जबकि मृतक के शव को पी-म के लिए सामुदाइक स्वास्तकेंद्र पहुचाया गया पोस्ट माटम के बाद देर शाम को युवक का अंतिम संसकार कर दिया गया पीथम पूरसे संजे सुनगरा की रिपोर्ट हेलो प्रेंड्स आप देख रहे हमारा चैनल S.W.24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी न भुलें